Sonia Gandhi की नेतृत्व वाली Congress पार्टी और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के बीच हुए समझौते पर सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठा दिया है। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान chief justice S A Bobde ने कहा कि चीन के साथ कोई राजनीतिक पार्टी किसी MOU पर हस्ताक्षर कैसे कर सकती है। कोर्ट ने कहा कि किसी विदेशी सरकार ने एक राजनीतिक पार्टी के साथ कोई करार किया हो, यह बात उसने कभी नहीं सुनी। Congress पार्टी और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चीन CPC के बीच 7 अगस्त 2008 को एक MOU पर दस्तखत हुआ। गलवान घाटी में चीन के साथ झड़प के बाद Congress और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के बीच हुए MOU की बात सामने आई थी। इस पर देश में काफी होहल्ला हुआ, जिसके बाद यह मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले हाईकोर्ट के पास ले जाने को कहा है। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए तो हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। चलिए शुरू करते हैं। गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ झड़प के बीच इस खुलासा से सनसनी फैल गई थी कि Congress और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के बीच MOU के बाद राजीव गांधी फाउंडेशन को दान के नाम पर चीन से काफी ज्यादा वित्तीय मदद मिली थी। राजीव गांधी फाउंडेशन को लेकर हाल ही में एक बड़ा खुलासा हुआ। भारत स्थित चीनी दूतावास, चीन सरकार, जाकिर हुसैन, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष पीएमएनआरएफ मंत्रालय, सार्वजनिक उपक्रमों के साथ साथ करोड़ों रुपए के घोटाले में फरार मेहुल चोकसी ने भी राजीव गांधी फाउंडेशन को दान दिया था। पंजाब नेशनल बैंक को हजारों करोड़ रुपए का चूना लगाकर देश से फरार हुए हीरा कारोबारी मेहुल चोकसी ने राजीव गांधी फाउंडेशन को ये दान अपनी company Navraj estate private limited के जरिए दिया था। चोकसी ने एंटीगुआ और बारबुडा की नागरिकता ले रखी है। चोकसी और उसका भांजा नीरव मोदी तेरह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए के पीएनबी धोखाधड़ी मामले में मुख्य आरोपी है। इसका खुलासा करते हुए टाइम्स नाउ ने यह भी कहा कि चीन सरकार की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी द्वारा वित्त पोषित China association for international friendly contact केफ्क ने भी राजीव गांधी फाउंडेशन को वित्तीय सहायता दी थी। एफबीआई केफ्क पर नजर रख रहा था और यूएस चीन economic and security reviews commission की एक रिपोर्ट में अमेरिकी Congress में कहा गया था कि वह विदेशों में जासूसी गतिविधियों में शामिल था।
ऑप इंडिया की खबर के अनुसार कई सरकारी उपक्रमों ने भी राजीव गांधी फाउंडेशन में दान किया था। इनमें गृह मंत्रालय समेत सात मंत्रालय और ग्यारह बड़े सार्वजनिक उपक्रम भी शामिल थे। यह सब दान तब किए गए जब देश में मनमोहन सिंह के नेतृत्व में यूपीए की सरकार थी। Congress अध्यक्ष Sonia गांधी उस समय यूपीए की चेयरपर्सन थी। दान देने वाले मंत्रालय और सरकारी विभाग। गृह मंत्रालय, प्रौढ़ शिक्षा निदेशालय, मानव संसाधन मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, पर्यावरण और वन मंत्रालय, लघु उद्योग मंत्रालय, राष्ट्रीय स्वरोजगार मिशन, ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा एक परियोजना, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा सबला। दान देने वाले सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम। LIC, SAIL, GAIL India limited, oil India limited, Oriental Bank of Commerce, State Bank of India, Bank of Maharashtra, आवास और शहरी विकास निगम लिमिटेड, ओएनजीसी, आईडीबीआई बैंक, भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड। यूपीए सरकार के दौरान प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से राजीव गांधी फाउंडेशन को दिए गए दान के खुलासे ने भी Congress के चेहरे से नकाब हटा दिया। Congress की नेतृत्व वाली यूपीए सरकार ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष पीएमएनआरएफ का गलत इस्तेमाल किया। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री नेशनल रिलीफ फंड से राजीव गांधी फाउंडेशन को पैसा दान किया गया। यह पैसा उस समय दान किया गया जब Sonia गांधी पीएमएनआरएफ के बोर्ड में भी थी और आरजीएफ की अध्यक्ष भी थी। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा, संकट में लोगों की मदद करने के लिए बना पीएमएनआरएफ यूपीए के कार्यकाल में राजीव गांधी फाउंडेशन को पैसे दान कर रहा था। पीएमएनआरएफ बोर्ड में कौन बैठा? Sonia गांधी। राजीव गांधी फाउंडेशन की अध्यक्षता कौन करता है? Sonia गांधी। यह पूरी तरह से निंदनीय है। बीजेपी अध्यक्ष नड्डा ने 2005 से 2006 और 2007 से 2008 में राजीव गांधी फाउंडेशन को दान देने वालों की लिस्ट शेयर की। इनमें प्रधानमंत्री नेशनल रिलीफ फंड का भी नाम है। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के लक्ष्यों को आगे बढ़ाने के लिए 21 जून 1991 को Sonia गांधी ने इसकी शुरुआत की थी। Sonia गांधी राजीव गांधी फाउंडेशन की चेयरपर्सन है।
इस फाउंडेशन में Sonia गांधी के बेटे Rahul Gandhi, बेटी प्रियंका वाड्रा, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के अलावा पी चिदम्बरम ट्रस्टी हैं। इससे पहले केंद्रीय कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने आरोप लगाया था कि राजीव गांधी फाउंडेशन को चीन ने पैसे दिए। उन्होंने पूछा था कि Congress ये बताए कि ये प्रेम कैसे बढ़ गया। इनके कार्यकाल में चीन हमारी जमीन पर कब्जा कर लिया। Congress स्पष्ट करे कि इस डोनेशन के लिए क्या सरकार से मंजूरी ली गई थी। टाइम्स नाउ न्यूज चैनल के अनुसार राजीव गांधी फाउंडेशन को मिली यह वित्तीय मदद करोड़ों रुपए में है। टाइम्स नाउ के अनुसार भारत स्थित चीनी दूतावास राजीव गांधी फाउंडेशन को फंडिंग करता रहा है। खबर के अनुसार चीन की सरकार वर्ष 2005, 2006, 2007 और 2008 में राजीव गांधी फाउंडेशन में डोनेशन करती है और इसके बाद वर्ष 2010 में एक अध्ययन जारी कर बताया जाता है कि भारत और चीन के बीच व्यापार समझौतों को बढ़ावे की जरूरत है। राजीव गांधी फाउंडेशन की वार्षिक रिपोर्ट दो शून्य शून्य पाँच शून्य छह में भी कहा गया है कि राजीव गांधी फाउंडेशन को पीपुल रिपब्लिक ऑफ चाइना के दूतावास से फंडिंग हुई है। चीनी दूतावास के अनुसार भारत में तत्कालीन चीनी राजदूत सुन युक्सी ने 10 लाख रुपए दान दिए थे। इस फंडिंग का नतीजा ये रहा कि राजीव गांधी फाउंडेशन ने भारत और चीन के बीच मुक्त व्यापार समझौते एफटीए के बारे में कई स्टडी की और इसे जरूरी बताया। राजीव गांधी फाउंडेशन ने चीन के साथ एफटीए की पैरवी की, जिसके बाद दो शून्य शून्य तीन शून्य चार और दो हज़ार तेरह से चौदह के बीच व्यापार घाटा 33 गुना बढ़ गया। इसके अलावा 2008 में Congress और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी CCP के बीच MOU का राजीव गांधी फाउंडेशन के साथ संबंध को लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। Rahul Gandhi की Congress पार्टी का चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ MOU, डोकलाम विवाद के समय राहुल का चोरी छिपे चीनी दूतावास के अधिकारियों से मिलना, चीनी झड़प के दौरान सरकार सेना पर सवाल उठाना, सरकार की जगह पार्टी से परिवार के लोगों का चीन जाना, कैलाश मानसरोवर की यात्रा के दौरान चीनी अधिकारियों से गुपचुप मुलाकात करना, यह सब Congress पार्टी के साथ गांधी परिवार को संदेह के घेरे में खड़ा करता है। आपसे अनुरोध है देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।
हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। आप सभी से एक अनुरोध और करना चाहेंगे, यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी चैनल की अन्य वीडियो को भी जाकर देखें और कम से कम दस ग्रुपों में या अपने हितमित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें। और हाँ, यदि आपके पास कोई इस तरह की रिसर्च बेस कोई कंटेंट है तो उसे भी हमारे नीचे दिए नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। हम आपके नाम को गुप्त रखेंगे और यदि आप चाहते हैं कि हम आपका नाम अपने चैनल पर ले तो उसके लिए भी आप हमें अपनी लेख के माध्यम से अपने विचार को लिखें। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।